हेलो दोस्तों, जय महाकाल। मैं आपका दोस्त Chandrashekhar Shunya to infinity channel में आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर कैसे करें और ऐसी इंटरेस्टिंग ट्रिक पाने के लिए सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाएं, जिससे नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दोस्तों वीडियो पूरा ज़रूर देखें, जिससे आगे आने वाले राजस्थान के जितने भी एग्जाम हैं, पटवारी, वनपाल, वन रक्षक, हाईकोर्ट, जिसमें राजस्थान जीके आएगी, उसमें आपको दोस्तों बहुत हेल्प मिलेगी। तो दोस्तों आज का जो अपना टॉपिक है उसको शुरू करते हैं, जो किसान आंदोलन और उनके जनक हैं। याद करने में कठिनाई होती है तो हम ट्रिक के माध्यम से उनके जनक हैं और कौन सा आंदोलन है उसके बारे में हम ट्रिक के माध्यम से पढ़ेंगे। इसके दोस्तों दो वीडियो बनेंगे, पूरे ज़रूर देखना, आपको बहुत सहायता मिलेगी। तो शुरू करते हैं दोस्तों, जो आज का अपना टॉपिक है Marwar Kisan Andolan के बारे में। तो Marwar Kisan Andolan के बारे में देखते हैं। Marwar Kisan Andolan, जो Marwar Kisan Andolan उसकी ट्रिक हो जाएगी आसान सी कि मारवाड़ किसान मारवाड़ किसान चांद के व्यास को तोल देते हैं। आसान है कि मारवाड़ के किसान चांद के व्यास को तोल देते हैं। इससे क्या याद होगा वो आपको मैं सब बताऊंगा कि आंदोलन से संबंधित, आंदोलन के संबंधित जो नेतृत्व करने वाले थे उनके बारे में, वो सब एक ही ट्रिक में याद हो जाएंगे। तो Marwar Kisan Andolan की ट्रिक होगी मारवाड़ किसान चांद के व्यास को तोल देते हैं। आसान सी ये दस से पंद्रह बार रिपीट कर लेना दोस्तों, जिससे आपको ये आसान हो जाएगी। और फिर आपको कभी भी पूछे Marwar Kisan Andolan के नेतृत्व किसने किया और ये किसके विरुद्ध था, तो उसके बारे में आसान ट्रिक में याद हो जाएगी। देखो जैसे मारवाड़ किसान से याद रखोगे आप कि Marwar Kisan Andolan, और फिर नेक्स्ट है चांद। चांद से याद रखोगे चांदमल सुराणा। चांद से क्या याद रखोगे? चांदमल सुराणा। व्यास से याद रखना दोस्तों जयनारायण व्यास। इन दोनों के ने, दोनों के नेतृत्व में इनका आंदोलन का नेतृत्व हुआ था, इन दोनों के देखरेख में। तोल से याद रखना दोस्तों, ये तोल के विरुद्ध आंदोलन था। किसके विरुद्ध था? ये तोल के विरुद्ध आंदोलन था दोस्तों। इन दोनों ने नेतृत्व किया था। ये मादा पशुओं के निष्कासन व तोल के विरुद्ध था, दोनों के विरुद्ध था। कौन कौन से? मादा पशुओं के निष्कासन और तोल के विरुद्ध। तो याद इंपॉर्टेंट है तोल के विरुद्ध, तो याद रखना इसको, तोल के विरुद्ध था ये। नेक्स्ट है दोस्तों अपना जो begu Kisan Andolan है उसके बारे में। begu Kisan Andolan, इसकी ट्रिक है आसान सी कि बेगू भील मेन, बेगू भील मेन रामनारायण की रूप कृपा से विजय हुआ।
बेगू भील मेन रामनारायण की रूप कृपा में विजय हुआ। आसान है, याद हो जाएगी। तो बेगू से याद रखना दोस्तों, begu Kisan Andolan, बेगू से begu Kisan Andolan हो गया। फिर दोस्तों भील से याद रखना, ये भीलवाड़ा में था। कहाँ था ये? पहले भीलवाड़ा में पड़ता था और वर्तमान की टाइम ये चित्तौड़गढ़ के अंदर स्थित है, भीलवाड़ा में। और मेन से याद रखना दोस्तों, मेन से हो जाएगा इसका शुभारंभ हुआ था मेनाल नामक स्थान पर। कहाँ हुआ था? मेनाल नामक स्थान पर। इसके जो नेतृत्व किसने किया था? नेतृत्व किसने किया था दोस्तों? रामनारायण चौधरी ने। और ये किसके कहने पर किए थे? विजय सिंह पथिक के कहने पर किया गया था। तो इसकी भी ट्रिक में आ जाएगी कि रामनारायण से तो हो जाएगा इसका नेतृत्व किसने किया था? रामनारायण चौधरी ने। और रूप कृपा, ये दोनों ऐसे थे कि जो begu Kisan Andolan के अंदर जो शहीद हुए थे उन दोनों में रूपाजी और कृपाजी ये दोनों थे। कई बार पूछ लेते हैं कि कौन से आंदोलन में रूपाजी और कृपाजी शहीद हुए थे, तो कौन कौन सा आंदोलन था? बेगू भील या begu Kisan Andolan. विजय से याद रखना दोस्तों, विजय सिंह पथिक। विजय से क्या याद रखोगे? विजय सिंह पथिक। विजय सिंह के पथिक के कहने पर ही रामनारायण चौधरी ने इसका नेतृत्व किया था। ठीक है दोस्तों, ये हो गई अपना जो याद करने की चीज़ें थी इसमें, वो सब इसमें। और इसके एक एक टॉप एक फैक्ट है इसका कि इस आंदोलन की जांच हेतु एक ट्रेच आयोग गठित किया गया था। कौन सा? ट्रेच आयोग गठित किया गया था। याद रखना दोस्तों, कई बार पूछ लेते हैं इसको, थोड़ा ध्यान रखना। ट्रेच आयोग ये गठित हुआ था इस आंदोलन में, ट्रेच आयोग। नेक्स्ट है दोस्तों bijoliya Kisan Andolan, बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, कई बार कई क्वेश्चन पूछे गए हैं इसके, वो तो आपको भी पता है, कई एग्जाम दे के देख चुके होंगे। तो इसको याद करने की ट्रिक है कि साधु साधु जन्म से हरि की बीजमणि विजय की, साधु जन्म से हरि की बीजमणि विजय की। तो साधु से याद रखना दोस्तों, जो साधु सीताराम दास थे इसके जनक थे, साधु सीताराम दास इसके जनक थे दोस्तों। जन्म से याद रखना दोस्तों, जमनालाल बजाज भी इसी आंदोलन में शामिल थे। जमनालाल बजाज, जन्म से जमनालाल बजाज भी। हरि से याद रखना दोस्तों, हरिभाई उपाध्याय। कई बार पूछ लेते हैं कि बिजोली आंदोलन में कौन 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 से व्यक्ति संबंधित थे, तो ऑप्शन में दिए रखे दिए होते हैं, इनमें से कौन सा नहीं था। तो साधु सीताराम दास भी थे, जमनालाल बजाज भी थे, हरिभाऊ उपाध्याय भी थे, माणिक्यलाल वर्मा भी थे और विजय सिंह पथिक भी थे। ये ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों, याद रखना इन सभी के बारे में। तो ये इनमें कभी भी पूछ ले कि कौन कौन से शामिल थे या कौन कौन से थे, जनक तो साधु सीताराम दास थे और इसमें जमनालाल बजाज, हरिभाऊ उपाध्याय और बीजमणि से माणिक्यलाल बीज से हो जाएगा बिजोलिया और मणि से याद रखना दोस्तों मणिक्यलाल वर्मा, और विजय से याद रखना विजय सिंह पथिक। याद हो गया, ये तो आसान सी है। और इसके बारे में दो तीन फैक्ट है दोस्तों, वो ज़रूर देख लेना एक बारी कि जो सबसे लंबा चलने वाला जो आंदोलन था, सबसे लंबा राजस्थान का सबसे लंबा चलने वाला आंदोलन कौन सा था, वो bijoliya Kisan Andolan था। सबसे लंबा चलने वाला आंदोलन यही था जो चौवालीस वर्ष तक चला था। कितने वर्ष तक दोस्तों? चौवालीस वर्ष तक चला था ये। और इसका आरंभ हुआ था दोस्तों, इसका आरंभ हुआ था अठारह सौ सत्तानवे में, अठारह सौ सत्तानवे में इसका शुभारंभ हुआ था और समाप्त हुआ था दोस्तों उन्नीस सौ इकतालीस में। दोनों चीज़ें याद रखने की है, दोनों इम्पोर्टेंट है, कई बार पूछी जा चुकी है, तो इनको याद रख लेना। अठारह सौ सत्तानवे में ये स्टार्ट हुआ था और उन्नीस सौ इकतालीस तक चला था दोस्तों। और इसके बारे में और बता दूं कि bijoliya Kisan Andolan में जो धाकड़ जाति के किसान थे वो सबसे ज़्यादा थे। कौन से? जो धाकड़ जाति के किसान थे वो इसमें सबसे ज़्यादा थे दोस्तों। तो याद रखना धाकड़ जाति के किसान सबसे ज़्यादा थे। और ये राजस्थान का प्रथम, राजस्थान का प्रथम संगठित भी था, अहिंसात्मक था और असहयोग जो चौवालीस वर्ष तक चला था। ये इम्पोर्टेंट है कि ये संगठित था, अहिंसात्मक था, असहयोग आंदोलन था ये। ठीक है दोस्तों, स्थापना बता दिया हूँ मैंने इसकी। और आंदोलन के जनक साधु सीताराम दास थे। और हाँ, एक बात और कि भारत में जो किसान आंदोलन थे उनके जनक थे विजय सिंह पथिक जी। विजय सिंह पथिक जी यहाँ भारत के जो किसान आंदोलन थे उसके जनक थे विजय सिंह पथिक। और उन्नीस सौ बीस में जो नागपुर अधिवेशन हुआ था उसमें दोस्तों जो गांधी जी ने bijoliya Kisan Andolan को आशीर्वाद दिया था उन्नीस सौ बीस में, उन्नीस सौ बीस में bijoliya Kisan Andolan को गांधी जी ने आशीर्वाद दिया था दोस्तों। और इस आंदोलन में नई जान डालने के लिए जो लोकप्रिय व राजनीतिक गति देने के लिए जो गणेश शंकर विद्यार्थी थे वो यहाँ पे जो अखबार आया था प्रताप, वो कानपुर में प्रकाशित किया गया था। किसने? तो गणेश शंकर विद्यार्थी ने प्रताप नाम का जो अखबार था वो कानपुर में प्रकाशित किया था दोस्तों। तो ये इम्पोर्टेंट मैंने सारे फैक्ट बता दिए हैं। तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करें, पहले वाले वीडियो ज़रूर देख लें। और इसका दूसरा टॉपिक आएगा जिसमें बूंदी किसान आंदोलन की ट्रिक होगी, अलवर किसान आंदोलन की, शेखावाटी किसान आंदोलन की, बचे कुछ जितने आंदोलन हैं उनके बारे में हम बात करेंगे दोस्तों। तो हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। तब तक पढ़ते रहें और आगे बढ़ते रहें दोस्तों। धन्यवाद आप सभी का, फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ।